कि अल्दा के फजलो गरम सा आप सकती दूआ सो हम ने बिल्कु ठीकर लतला आपसा कर में शकुश रखे आमीन तो मेरे प्यारे बन बाई अज रात के खाने में वज़ान जा रही हूं चेट पटी मज्यदार कठल की सबजी तो घटल की सब्सक्राइब लिए हम देख लेते हैं किया की चीजी चाहिए तु छलिए पहले मैं कथल से शुरू करती। मुद्ध को मैंने देखिए यह बारीक बारटीकड़ों में कट कर लिया था। मैं आपको दिखा देती हूं और मैं आपको कठल के रच बाटे वह नहीं दिखा पाई उसके लिए मैं माज़गत चाहती हूं आपसे तो इसको हम अच्छे से पका लेंगे अगर आप चाहें तो ऑईली ने डीप प्राई भी कर सकते हैं लेकिन आपको पता है गर्मियों को मौसमें समरका तो ऑईल हमें कम से कम यूज करना चाहिए हमारा खाना भी अच्छा बने और ऑईल भी कम यूज करें अगर सर्दियां है इंसान थोड़ा बहुत ऑईल कम जादा कर लेता है लेकिन गर्मी के मौसमें तो ऑईल हम जितना कम खाई ने हमारी सयाथ के लिए उतना ही जादा अच्छा है तो यह मैंने इसमें इस वारी चम्मच से दो चम्मच डालाता तो यह मैंने दो चम्मच में एक कठा हुथी तो किलो मैंने कठा लेती तो उसी में यह दो चम्मच में प्राई कर रही हूं तो कठा हमारी ब्राउन हो रही है और इदर मसालों में देख लेते हैं इसका कठल का सुआद बढ़ाने के लिए अगर आप चाहे तो टमाटर भी उसकर सकते हैं लेकिन हम लों कठल में टमाटर नह चिकन के जैसी यह मटरन के जैसे टेस्ट दिखानी है तो उसमाँ दही का ही यूश करें उससों बहुत अच्छा टेस्ट आता है दही से कठल में तो यह मैंने तक्रीबन 100 ग्राम दही ले लिए नॉर्मल दही है खट्टी वादी नहीं है और इदर मैंने एक इंचा और खुश बूगल यह मैंशना पको पता है कि मैं किसी भी रएषपि में धनिय को इस क्रीप नहीं करती है जा शब्स्थ यूशंsn पसंद है तो यह हमने ले लिया है एक मुठी हरा दमिया कठल हमारी पर स्प्राइब होई गई है तो चलिए इसको हम निकाल लेते हैं यह देखिए कठल हमने अलग बॉल में ट्रास्वर कर लिए और इसमें मैट करती हूं मसाले के लिए ओईल भी तो यह देखिए ओईल हमने ओवल जैसे ही अध्रकth लक्राइब करताई हैं तो समीड़ती में में झालिश्चाइब के लिए सम्ञकोगा अध्रक्रा लक्रा शाह-ध्रक्राइब हमने बास्वर में ऩहले के लिए मैटा आइका आज में जुमां साथ करते दो भी शिच्छी जल्यक्वा अलब तो इक द और मसाले में से ऐल सेपरेट ना होने लगे तो इस मसाले को तकरीव हम दस मिनट तक अच्छे से भूनेंगे चलिए मिलते हैं आप से दस मिनट के बाद यह देखिए मेरे प्यारे बेंट भाई हो कठल का मसाला हमारा माशयल्ला सब बहुत ही अच्छे से भून चुपा है मैं आपको चम्मस में लेकर यह देखिए मसाला कितने अच्छे से भड़ गया है हमारा और होईल एकदम सेपरेट हो गया है इसमें से तो आपको वस इसी बा चलिए अब इसी श्टेट्टर में इसमें एड कर देती हूँ यह दही है देखिए इसमें इसमें एड कर दिये और अब हमें एक से दो मिनाट के लिए दही को अच्छे से भून लेना है ताकि दही का जो फच्छापन है वो मसाले के साथ में भूनकर खत्म हो जाए तो बस अब इसमें एड करेंगे अपनी कठल और मेरे बहुत मज़े की कठल की सब्जी बनकर के तयार होती है आप भी एक बार जरूर ट्राय कीजिएगा इंशाल्ला आपकी पैमिली को बहुत जादा इस तरीके सचेस्ट मेना बनाईए इस तरह साथ आप इस्टार बाई इस्टार आपकी कठल की सब्जी भी बहुत ही मज़े की बनकर के तयार हो गया है अब इसमें मैं एड कर दूंगी अपनी कठल चलिए बिस्मिल्ला रखनानी रही जो इसमें यह जो भी कठल इसमें एश्ट्रा लगी भी है इसको हम सब निकाल लेते हैं सब देखिए प्यारे भेंबा ऐसमें हाप का पानी डालेंगी कै excellence दूंगी में मिमनेट लेता है कि इसमें मैं अच्छे सब देख आप का मैं चुकी है आप को फजुखिए और यचे लगाते हैं मिलते हैं आप से पांस मिनट के बाद में अच्छ़ वायब बसक्त ओडे कठल को बिलकुल को अब ही थे देखिए हमारी कठल में भूछ बहुत ही सबारी को पूल ऑख सके हमारी जाना कि राट रही है कितनी मज़े की बन करके तयार हुई है दो सीटियों में और पानी भी हमने बिल्कुल एकदम परफेक्ट सही डाला था तो इसमें हलका सा मौश जर रहे थे इसको मैं फुश कर लेती हूं इसे स्टेश पर हम इसमें एड कर देंगे हरा धनिया बहुत मज़े का इस कठल का जायका हो रहा है हलका सा मैं इसका मसाले का नमक चेक किया था इसमिल्ला रख्मानी रहे आ देखें धनिया डालने से कितनी अच्छी सबजी में रंगत आ जाती है तो इसलिए हरा धनिया प्रश हो जाए और इसमें सेपरेट हो जाए तो उसके बाद मैं आपको दिखाती हूं इसकी प्लेटिंग करके यह रहे कि मेरे प्यारे भेंबाईयों हमारे कठल की फाइनल लूक तो यलो कठल बनाई है तो मैंने सोचा कि यलो ही बरतन में मैं इसको सर्फ करूं तो यह हमा और मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब और मेरे चैनल को कर लें मेरी वीडियो को करें फूल वाच तो अपको मेरी रेस्पी कैसे लें वी कमेंट बग्स मुझे तो मिलते हैं आप से नेक्स्वीडियो में अल्लाँ आपीज